हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha® में। आज के इस वीडियो में जानेंगे general coach में यात्रा करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि पैसेंजर्स अक्सर general coach में यात्रा करते हैं और उन्हें कई सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसी टिप्स के बारे में जिसका यूज़ करके आप general coach में आसानी से ट्रैवल कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। नंबर वन, दोस्तों आप जब भी general coach में यात्रा करें उससे पहले अपने साथ खाना और पानी ज़रूर रख लें। दोस्तों, ये आपको हेल्प करेगा ट्रैवलिंग में। नंबर दो, general coach में आप जब भी यात्रा करें तो कोशिश करें कि अपने साथ कम से कम सामान लेके चलें, क्योंकि आप जानते हैं general coach में भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप ज़्यादा सामान लेके चलेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो कोशिश करें कि general coach में आप जब भी यात्रा कर रहे हैं अपने साथ कम से कम सामान लेके चलें। नंबर तीन, दोस्तों अगर आप general coach में यात्रा करते हैं तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आप बिल्कुल भी लॉन्ग जर्नी ना करें general coach में। general coach में आप शॉर्ट जर्नी करें, वो ज़्यादा अच्छा होगा। जनरली ऐसा देखा जाता है कि लोग जनरल कोचेस में लॉन्ग जर्नी करते हैं जिससे उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो कोशिश करें कि अगर आप general coach में ट्रैवल कर रहे हैं तो आप शॉर्ट जर्नी ही ट्रैवल करें। नंबर चार, दोस्तों अगर आप general coach में ट्रैवल करने वाले हैं और अगर आपके साथ एक फैमिली है, अगर आप फैमिली के साथ ट्रैवल करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको लाइक आप जब general coach में ट्रैवल करने वाले हैं या general coach में ट्रैवल करना चाहते हैं वो भी फैमिली के साथ, तो दोस्तों आप फैमिली के साथ ट्रैवल मत करिए general coach में, इसको आप अवॉइड करिए, क्योंकि general coach में फैमिली के साथ ट्रैवल करना लाइक बहुत ही प्रॉब्लम भरा होता है, उसमें आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो जब भी आप फैमिली के साथ ट्रैवल करें तो आप general coach को अवॉइड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स। जब भी आप general coach में यात्रा करें आप इन बातों का ध्यान ज़रूर रखें। I hope कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।